की कुशल्ट वीडियो में हमने को सेऩ में कुक next वालनलेट की आवस्ता तक जरूर्णक की बारे में जाने करेंगें हैं आज हम सेब में वालनल तक रखनी वालनलेट से लेक faithful कि ही आवस्ता तक जरूर प् ermotart की बारे जने vite कि इस आवस्ता के दोरान दो पूशंत अप्रम्हपूर्मिद्विकारी बात है इसमें केल्षयम और बोरान सामीर है वालट के आवस्ता के बाद केल्षयम और पोटैश का संतुनन बनाय रखना ज़रूरी है वालट के बाद को केल्षयम की आपूर्थी के लिए नए वक्तों इस आवस्ता के दूरान कैल्षयम की करें कारण अंधिश में की समश्चा बढ़ सकती है वालले के बाद प्ल के विकास में कैल्षयम का स्तर कम बनी दगता है इसलिए wallet के बाद सेग को कैल्शन देना जरूरी है wallet के वस्ता के बाद चिर्काओं के लिए nitrogen यूद कैल्शन का इस्तमाल ना करें क्योंकि nitrogen की मात्रा बढ़ने पर फलका ठोस्पन कम हो जाता है और इसी वज़े से फल के भंडार के शम्ता में कमी आ जाती है कैल्शन के आपूर्थी के लिए ट्रेट काओं का मैक्स्पोल सीए प्लस बहुत पुर्ण का लिवाता है जिसमें गाड़े सस्पेशन फॉर्म में कैल्शन के साथ मैंगनीज और जिंक भी है जो पत्तों को हरा बना रखने में बदद करते हैं इसे खास तक्निक से बनाया जाता है जिससे कैल्शन के कनों का आतार अती सुख्ष में रखा जाता है जिसे कारण कैल्शन के कन पत्तों में आसानी से प्रवेश कर सकते हैं इसमें पत्तों के उपर चिपकाने वाले और फैलाने वाले तक्व मोधुद है जिससे यह केशिल को एक समान तब्तों की पर खेला कर पत्ते के अंदर ले जाने में मदद करते हैं साथी Maximo CA Plus नाटो जेने से मुक्त होने के कारण फल की भंदार में शंता भी बनाता है हमारी आंतरी खोज में हमने पाया है कि Maximo CA Plus की इस्तिमाल के बाद फल में बिटरबिट की समश्या 60% कम हो गई है और इस दिल्टे बाल के बाद फल पर सफेद धब्बे भी नहीं पड़ी इसलिए सेव की अच्छी गुनवत्ता के लिए 200 लिटर पानी में मैक्सप्लो सीय प्लस 200 मिली और ट्रेडबोर 100 मिली मिलाए और गोल को अच्छी तरह मिलाकर वालनट के बाद से तुडान के 30 दिन पहले तक दो बार छिदकाओं करें इससे फल में कैल्शन की मात्रा बढ़ेगी और फल की बंड़ा ने शंता भी बढ़ेगी यहां ट्रेडबोर कैल्शन के वल में बढ़ करता है और साथी फल के परत को अचला रखता है जिसे हमें फल का सही आकार मिलता है आपकी जानकारी के लिए हमारा न्यूट्रिशन फ्रोड्राम दिया गया है आप इसको रेक्पर कर सकते हैं अलिक जानकारी के लिए देगे नंबर पर संपर करें धन्यवाद